हेलो फ्रेंड मैं राकेश रोशन लर्न टेक टू टेक चैनल से यार ये मेरा स्क्यू लाइट का नेक्स्ट वीडियो है जिसमें आज जो हम टॉपिक देखेंगे वो है सब क्वेरी मतलब अगर मुझे एक क्वेरी के अंदर दूसरा क्वेरी लिखना है तो उसे हम कैसे लिखेंगे तो चली इसको स्टार्ट करने से पहले जिसमा आप से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर अभी दक आपने मेरे चैनल को सब्स्राइब नहीं करका है तो सब्स्राइब कर ले आर बगल में जो बहले उसे जरू क्लिक करें जिसे मेरे जितने भी नए वीडियो होज नमबर और सेलरी है और उसके बाद मैंने एक question table बना रका है जिसमें department नमबर डिपार्टमेंट नेम और सिटी है यहाँ पर मैं इनका स्कीमा भी आपको दिखा différents के अबर से मतलब डिपार्टमेंट में जो डिपार्टमेंट नमबर है वो primary की है और employee में जो डिपार्टमें number है वो फोरण किये तो चलिए अब हम लोग एक simple सा sub query लिखते हैं जिसमें हम लोग क्या करते हैं कि employee table से उन सब का data दिखाते हैं जिनकी salary हरसित से ज़्यादा है ठीक है तो हरसित की salary 45,000 है तो हम उनका data दिखाएंगे जिनकी salary हरसित से ज़्यादा है ठीक है तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ select star from EMP where salary is greater than पर यह salary किस से ज़्यादा होना चाहिए हरसित से तो हरसित की salary जानने के लिए हमको फिर से एक query लिखना पड़ेगा select salary from EMP where ename equal to हरसित तो क्या होगा कि यह जो inner query है यहाँ पर सब query में क्या बोलते है जो अंदर वाला query होता है इसे हम inner query बोलते है और जो बाहर वाला select statement होता है उसे हम outer query बोलते है यहाँ पर क्या होता है जो inner query होता है वो पहले एक्जिक्यूट होता है तो ये वाला जो query है वो पहले एक्जिक्यूट करेगा तो ये हमें हरसित का salary देगा और फिर बाकी सभी के salary compare होगा हरसित के salary से और जिनका भी salary हरसित के salary से बड़ा होगा उसका detail दीखेगा तो clearly यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हरसित से ज़्यादा केवल राहूल का salary है तो यहाँ पर जो data दिखेगा वो राहूल का दिखेगा तो जैसे हमने enter किया तो आप देख रहे हैं 2 राहूल 33 डिपार्टमेंट नंबर और 65 तो यहाँ पर जो है राहूल का salary दिख रहा है क्योंकि इसकी salary हरसित से ज़्यादा है तो इसे हम लोग sub query बोलते हैं अब दो tables के बीच में sub query कैसे लगाएंगे वो भी मैं देखता हूँ तो मैंने select start from EMP लिखा तो यहाँ पर employee का data आप देख सकते हैं उसके बाद मैंने लिखा select start from DPT तो यह department का भी आप data देख सकते हैं अब हम क्या चाहते हैं कि department table से उनी departments का detail दिखे ठीक है जिन departments में यह employee काम कर रहे हैं अगर आप देखेंगे तो department number 11 में employee काम कर रहे हैं 33 में काम कर रहे हैं 44 में काम कर रहे हैं तो 22 में काम नहीं कर रहे हैं तो हमारे result में 11, 33 और 34 आना चाहिए तो चलिए देखते हैं तो हम लिखते हैं select star from DPT आप चाहें तो पूरा का पूरा data भी दिखा सकते हैं star लिखके आप चाहें तो केवल department number और name देना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं तो वेर उसके बाद मैं लिखता हूँ dno in और फिर यहाँ पर मैं लिखता हूँ select dno from EMP मतलब employee table में जितने भी department number है तो employee table में यह तीन department number है 11, 33, 44 तो यह department के department number से compare होगा और जो match करेगा वही result में आएगा तो जैसे मैं enter करूँगा तो यहाँ पर देख सकते हैं 11 आ रहा है, 33 आ रहा है, 44 आ रहा है 22 नहीं आ रहा है क्योंकि 22 department number जो है वो हमारे employee table में नहीं है जैसे यहाँ पर हम select star from EMP लिखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 22 department number नहीं है तीज तरह से आप sub query apply कर सकते हैं जैसे यहाँ पर आपको second highest salary देखना है जैसे यह employable है और suppose that आपको second highest salary देखना है तो आप क्या लिख सकते हैं select max of salary ठीक है from EMP where salary less than अगर आपको second highest salary देखना है तो आपको क्या करना पड़ेगा first highest salary निकाल के उससे जितने लोगों का कम है उनका निकाल के उसमें जो highest होगा वो आपका second highest होगा तो salary less than और bracket में हम लिखेंगे select maximum of salary from EMP तो यहाँ पर क्या होगा पहले employee table से maximum salary निकलेगा तो क्या निकलेगा 65,000 अब उसके बाद उपर क्या हैगा salary less than तो 65,000 से छोटा कौन-कौन सा है 45,000 और 34,000 है अब हम 45,000 और 34,000 में जो maximum है उसको दिखा रहे हैं तो क्या होगा 45,000 तो इस तरह से क्या है आपका second highest निकल जाएगा तो sub query का यूज़ करके आप second highest salary भी निकल सकते तो आप देख सकते है 45,000 जो है वो second highest salary है तो दोस्तों इस तरह से आपने देखा कि sub query कैसे काम करता है अब आप sub query को update और delete के साथ भी यूज़ कर सकते हैं मैं यहाँ पर लिखता हूँ delete from emp where और उसके बाद मैं लिखता हूँ salary in और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखता हूँ select maximum salary from emp जैसे employee table में जिसका भी maximum salary है उसका record को हमें delete करना है तो हमने क्या लिखा delete from emp where salary in select maximum salary from employee तो सबसे पहले क्या होगा inner query काम करेगा तो सबसे पहले maximum salary निकलेगा और सभी salary के साथ compare होगा जिसका maximum होगा वो delete हो जाएगा तो यहाँ पर जैसे हम click करेंगे तो आप देख रहे हैं कोई भी error नहीं आया इसका मतलब हमारा query काम कर चुका है अब हम select star from emp लिखेंगे तो आप देखेंगे जो 65,000 वाला जो salary था वो हमारा गायब हो चुका है तो जिनकी 65,000 salary थी उनका record delete हो चुका है क्योंकि यहाँ पर जो highest salary था वो 65,000 था तो दोस्तो इस तरह से आप sub query को use कर सकते है तो चलिए प्रेंट आई होप कर आपको वीडियो पसंद आओगा अच्छा लगा तो like करें, share करें, comment करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं करका तो subscribe कर लें अगर बगल में जो बैले उसे जरू क्लिक करें जिसे मेरे जितने भी नए वीडियो जें उनके notification आपको मिलता रहे थेंक्यों दुबार